हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Episode 4 की शुरुआत में शॉन सुइंग से मिलने के लिए आई होती है। ये शॉन से कहती है कि क्या तुम कुछ दिनों के लिए प्रोग्राम को आगे नहीं कर सकती, क्योंकि रेनबो के लिए जो मैंने कलर्स बनाए हैं उनको लेकर मैं सेटिस्फाई नहीं हूँ। शॉन कहती है कि मैं तुम्हारे लिए इसको पोस्टपोन करने की कोशिश करती हूँ, लेकिन तुम भी अपना काम जल्दी खत्म कर लो, क्योंकि लास्ट टाइम भी पीटर लू को प्रोग्राम के डिले होने से मसला हो रहा था। यहाँ पर सुइंग को युनशेंग का मैसेज आता है, ये इसे गैस्ट्रोस्कोपी का टेस्ट करवाने के लिए कह रहा होता है। शॉन कहने लगती है कि तुमने ये टेस्ट क्यों नहीं करवाया? सोइंग कहती है कि मुझे कॉन्फिडेंस अपनी बॉडी पर। तो शॉन कहती है कि क्या तुम्हें डर लग रहा है? सोइंग कहती है कि ये भी कोई डरने की बात है। शॉन कहती है कि फिर तुम ये टेस्ट करवा क्यों नहीं लेती? तो सोइंग कहती है कि मुझे लगता है कि बस ये जरूरी नहीं है। शॉन कहने लगती है कि अपने आप को देखो, तुम डर रही हो। सोइंग कहती है कि मुझे बहुत काम है इसलिए मैं जा रही हूँ। स्टूडियो वापस आने के बाद सोइंग रेनबो के कलर्स प्रिपेयर करने में बहुत बिजी होती है और युनशेंग इसको बार बार टेस्ट का याद दिलाने के लिए मैसेज कर रहा होता है, लेकिन सोइंग इसे यही कह रही होती कि मैं भी बहुत बिजी हूँ तो मैं ये टेस्ट नहीं करवा सकती। युनशेंग हॉस्पिटल में होता है, इसको शॉन की कॉल आती है जिसको बताती है कि तुम्हें सोइंग के साथ इंटरव्यू देना होगा। युनशेंग कहता है कि कोई मसला नहीं है। तो शॉन कहती है कि तुम कब फ्री होगे? युनशेंग कहता है कि जितना जल्दी हो बेहतर होगा। अब इंटरव्यू को बताने के लिए शॉन सोइंग को कॉल करती है। सोइंग कहती है कि मैं इंटरव्यू देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं युनशेंग के साथ इंटरव्यू नहीं देना चाहती हूँ। शॉन कहती है कि क्यों, तुम्हारी क्या उससे कोई लड़ाई हुई है? सोइंग कहती है कि तुम्हें अंदाजा नहीं है कि वो किस तरह से एक ही बात को लेकर मेरे पीछे पड़ा हुआ है, बस इस दफा मेरी मदद कर दो। ये कहने लगती है कि मैं ड्राइव कर रही हूँ और कॉल बंद कर देती है। और अब युनशेंग और सोइंग इंटरव्यू देने के लिए आ गए होते हैं। ये इशारे से शॉन को अपने पास बुलाती है और उसको कहती है कि हमने तो अलहदा इंटरव्यू देना था ना। युनशेंग कहने लगता है कि साथ में इंटरव्यू देने का आइडिया मेरा था। सोइंग कुछ कहने लगती है तो युनशेंग कहता है कि मैं आज यहाँ पर सिर्फ इंटरव्यू देने के लिए आया हूँ। अब शॉन रिहर्सल के तौर पर इनसे सवाल पूछ रही होती है कि आप दोनों एक दूसरे के साथ काम करके कैसा लग रहा है। तो युनशेंग कहता है कि इस बात में तो कोई शक नहीं है कि सोइंग एक बहुत ही अच्छी डिजाइनर है। युनशेंग कहता है कि ये मेरे कुछ वैलिड सजेशंस सुनने से इनकार कर देती है। सोइंग कहती है कि मैंने तुम्हारे किन वैलिड सजेशंस को नहीं सुना है। युनजिन कहता है कि तुम जानती हो कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। युनजिन कहता है कि एक आउटस्टैंडिंग डिजाइनर होने के बावजूद ये अपने कंफर्ट जोन में रहना पसंद करती है और अपने कंफर्ट जोन को तोड़ने की इसके अंदर हिम्मत नहीं है। सोइंग कहने लगती है कि मेरे अंदर किस बात की हिम्मत नहीं है। युनजिन कहने लगती है कि एक छोटे से गैस्ट्रोस्कोपी के टेस्ट से तुम्हें डर लग रहा है। तो सोइंग कहती है कि मेरे पास कोई टेस्ट करवाने के लिए वक्त नहीं है। युनजिन कहता है कि अपने डर को छुपाने के लिए अब तुम बहाने नहीं बनाओ। शॉन कहने लगती है कि कोई कारण नहीं है सुइंग इस टेस्ट से डरे। युनजिन कहने लगता है कि तुम अपनी दोस्त के लिए बोल रही हो। तो शॉन कहने लगती है कि हाँ, मैं अपनी दोस्त को जानती हूँ। और ऐसे ही दोनों एक दूसरे के साथ बहस करे जा रहे होते हैं। सुइंग कहती है कि एक टेस्ट ही तो है, मैं अभी इस टेस्ट को करवाने के लिए जा रही हूँ।
और ऐसा करने के लिए शॉन और युनशन ने मिलकर प्लानिंग की होती है और अब ये दोनों अपने मकसद में कामयाब भी हो गए होते हैं। और अब युनशंग इसको टेस्ट करवाने के लिए ले आता है। अब युनशंग यहाँ से गुजर रहा होता है तो इसके डायरेक्टर इसको देख लेते हैं और ये इसको कहने लगते हैं कि तुम्हें कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट में वापस आ जाना चाहिए। युनशंग कहते हैं कि इसकी जरूरत नहीं है। डायरेक्टर कहने लगते हैं कि तुम्हारी क्वालिफिकेशन के मुताबिक तुम अगले दो साल में एसोसिएट डायरेक्टर बन सकते हो। युनशिंग कहने लगता है कि हम जहाँ पर भी काम करें हमारा मकसद तो लोगों की जिंदगियां बचाना है। दूसरी तरफ सुइंग का टेस्ट हो गया होता है। नर्स जाने से पहले सुइंग को एक बोतल देकर जाती है जो कि युनशिंग ने इसको दी होती है। पीटर लू ने शॉन को अपने पास बुलाया होता है और ये कह रहा होता है कि मैं प्लान चेंज करना चाहता हूँ, रेनबो ग्लास पर काम नहीं होगा। शॉन कहती लेकिन मैं इसके लिए इंसिस्ट करती हूँ। पीटर लू कहने लगता है कि लास्ट टाइम वो मीटिंग में भी नहीं आई और इस रेनबो ग्लास की वजह से प्रोग्राम और कितना डिले हो जाएगा। शॉन कहने लगती है कि सुइंग मीटिंग पर नहीं आई लेकिन उसका प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया सबने और शूटिंग इसलिए डिले हो रही है ताकि हम इस शो को बेस्ट बना सके। पीटर लू कहता है कि अगर आखिर में सुइंग रेनबो ग्लास ना बना पाई और शो भी इस कारण खराब हो गया तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा। शॉन कहने लगती है कि सुइंग के कारण अगर प्रोग्राम डिले हुआ तो उसकी जिम्मेदारी मैं लूंगी और मैं रिजाइन कर दूंगी। ये कहकर ये यहाँ से चली जाती है। अब सुइंग जब अपनी रिपोर्ट्स देख रही होती है तो उसके अंदर ये आया होता है कि इसको स्टमक कैंसर भी हो सकता है। ये देखकर सुइंग परेशान हो जाती है। अब यनशंग हॉस्पिटल में सुइंग को ढूंढ रहा होता है। इससे कॉल कर रहा होता है लेकिन ये इसकी कॉल नहीं उठाती। ये स्टेयर्स पर बैठकर रो रही होती है। युनशिंग इसको ढूंढते हुए यहाँ पर आ जाता है। युनशिंग इसके पास जाकर बैठ जाता है। युनशिंग इससे रिपोर्ट लेता है। ये इसकी रिपोर्ट देकर कहने लगता है कि तुम काम में बहुत ही बिजी रहती हो, तो ये इतनी डरी होती तो कहने लगती है कि अब मैं वक्त पर खाऊंगी और वक्त पर सोऊंगी, मैं हर चीज इम्प्रूव करने की कोशिश करूंगी। युनशिंग इसको अपने साथ डॉक्टर के पास ले आता है। डॉक्टर इसकी रिपोर्ट देखकर कहने लगता है कि इस रिपोर्ट में गलती है, तो युनशिंग कहता है कि बायोप्सी रिपोर्ट तीन से चार दिन में आती है, तो तुम्हें ये आज कैसे मिल सकती थी। और फिर जब सुइंग अपनी रिपोर्ट्स देखती है तो ये किसी और की होती हैं और ये देखते ही सुइंग को थोड़ा सुकून हो जाता है। युनशिंग जब इसको वापस छोड़ने के लिए आ रहा होता है तो इसे सुइंग पर बहुत ही ज्यादा हंसी आ रही होती है। सुइंग इससे पूछने लगती कि तुम्हें कैसे पता चला कि मैं स्टेयर्स पर थी। युनशिंग कहता है कि जब भी हॉस्पिटल में कोई पेशेंट अपसेट फील कर रहा होता है तो वो यहीं पर आता है। सुइंग इससे पूछती है कि जब तुम डॉक्टर्स अपसेट होते हो तो तुम लोग कहाँ पर जाते हो। अब युनशंग सुइंग को ग्लास हाउस ले आता है और इसे कहते हैं कि जब भी मैं अपसेट होता हूँ तो मैं यहाँ पर आता हूँ। सुइंग कहने लगती है कि डॉक्टर्स वाकई में बहुत ग्रेट होते हैं क्योंकि पेशेंट्स और ग्रिम रीपर के दरमियान बैरियर होते हैं। युनशंग कहते हैं कि पेशेंट्स की जान बचाने के साथ हम डॉक्टर्स को अपने दर्द और बेबसी का सामना करना पड़ता है, क्योंकि जो बेबसी आपको तब फील होती है जब आप किसी ऐसे को बचाने में नाकाम हो जाते हैं जिसको आप बचाना चाहते हैं, उसका कोई भी अंदाजा नहीं लगा सकता। ये बात कहते हुए युनशिंग इमोशनल हो गया होता है। युनशिंग से कहती है कि तुमने अपना बेस्ट दिया था इसीलिए तुम्हें कोई भी पछतावा नहीं होना चाहिए। युनजिंग कहते हैं कि ये सच नहीं है, क्योंकि कुछ चीजों को आप दोबारा से नहीं ला सकते। तो इन कहती है कि तुम्हें भी वक्त के साथ साथ रास्ता मिल ही जाएगा आगे बढ़ने के लिए। युनशुन विंडोज खोलने के लिए चला जाता है तो यहाँ पर मीसो की डायरी पड़ी होती है जो सुइंग देखने लगती है। ये देखने के बाद सुइंग को मालूम होता है कि असल में रेनबो देखने की विश मीसो की है। और फिर ये दोनों यहाँ पर बैठ जाते हैं। सुइंग कहने लगती कि मैंने नहीं सोचा था कि दिन के टाइम यहाँ पर बैठ कर इतना अच्छा लगेगा। पीटर लू सुजी यिंग के पास आया होता है और ये से कह रहा होता है कि मैं चाहता हूँ कि तुम सुइंग को रिप्लेस कर दो। पीटर लू कहता है कि तुम बस आने के लिए तैयार हो जो मैं तुम्हारी सबसे बड़ी सपोर्ट हूँ। अगले दिन सुइंग युनजिंग से हॉस्पिटल में मिलने के लिए आती है। सुइंग युनजिंग को एक गिफ्ट देती है। युनजिंग इस गिफ्ट को खोल कर देखता है तो ये क्यूबिक बॉक्स होता है। युनजिंग कहता है कि ये छह साल के बच्चों के लिए है। सुइंग कहती है कि शॉपकीपर ने तो मुझे कहा था कि ये हर एज के लोगों के लिए सूटेबल है और कहने लगती है कि अगर तुम इसको सॉल्व करने में कामयाब हो गए तो मैं तुम्हारी एक बड़ी विश पूरी करूंगी। युनजिंग ये सुनकर मुस्कुराता है और उसको thanks कहता है। इसके बाद शुआन मिंग से मिलने के लिए आती है और ये काम की प्रोग्रेस पूछती है तो मिंग कहता है सुइंग सारा दिन ग्लास वर्कशॉप पे ग्लास बनाने में लगी रहती है, लेकिन वो किसी भी रिजल्ट से सेटिस्फाई नहीं हो रही है। मिंग कहने लगता है लेकिन आप परेशान लग रही हैं, क्या बात है? शुआन कहती है कि मुझे ये प्रोग्राम तीन दिन के अंदर शूट करना है, लेकिन सुइंग की करंट पोजीशन के मुताबिक मैं उसके ऊपर और प्रेशर नहीं डाल सकती हूँ। सुइंग मिंग से कहती है कि तुम सुइंग की प्रोग्रेस चेक करवाने में मेरी मदद करोगे। मिंग कहता है कि आप फिक्र नहीं करें। मिंग कहने लगता है मैं बहुत टेक्निकल तरीके से प्रोग्रेस को तेज करवाने की भी कोशिश करूंगा। अब ये वापस आकर सुइंग से कहता है कि शुआन मेरे से प्रोग्रेस के बारे में पूछ रही थी, क्या उस पर कोई प्रेशर है? ये सुनते ही सुइंग अपने टीममेट से कहती है कि तुम लोगों को जल्दी काम करना होगा। और फिर शाम में मिंग को शुआन की कॉल आती है। ये कॉल सुनते ही सुइंग के पास जाता है और उसको बताता है कि हमारा वेयर हाउस लीक कर रहा है, जिसके कारण हमारा सारा मटेरियल बह गया है। सुइंग पूछती है कि कितना मटेरियल? मिंग कहता है कि इसका तो नहीं पता, लेकिन हमें नया वेयर हाउस ढूंढना होगा। सुइंग मिंग के साथ जा रही होती है और ये रास्ते में वेयर हाउस के लिए जिसको कॉल कर सकती होती करती है, लेकिन कोई भी इसको वेयर हाउस देने के लिए तैयार नहीं होता। सुइंग युनजिंग को कॉल करती है और उसे पूछती है कि क्या तुम्हारे हॉस्पिटल के अंदर कोई ऐसा वेयर हाउस है जो इस्तेमाल में ना हो। युनजिंग इससे पूछता है कि क्या हुआ है। सुइंग उसको बताती है कि हमारा वेयर हाउस लीक कर रहा है और हमें अभी अपने सामान को मूव करना है। युनजिंग कहता है कि ये मटेरियल ग्लास हाउस के लिए ही है, तुम ये सामान ग्लास हाउस में रख सकती हो। और फिर ये लोग जल्दी से सारा सामान वेयर हाउस से निकाल कर ट्रक में लोड करते हैं। सुइंग सामान लेकर ग्लास हाउस में रखने के लिए आ जाती है। यहाँ पर युनजिंग भी आ जाता है और ये सुइंग से कहता है कि मैं तुम्हारी मदद करूंगा। ये इसको अम्ब्रेला पकड़ा कर सामान अंदर रखने के लिए चला जाता है। फिर जब सुइंग सामान को काउंट कर रही होती है तो युनचिंग इसके लिए टॉवल लेकर आता और इसे कहता है कि अपने आप को ड्राई कर लो वरना तुम्हें सर्दी लग जाएगी। शॉन मिंग से कहने लगती है कि पिछले महीने ही तो हमने वेयर हाउस को रिपेयर करवाया था, तो फिर ये लीक कैसे कर सकता है। इतने में इनकी एक वर्कर इनके पास आती है और इन्हें बताती है कि आज यहाँ पर एक डिजाइनर जिसका नाम सू है वो यहाँ पर आया था अपनी टीम के साथ। शॉन सोच में पड़ जाती कि आखिर ये कौन है।
तो ये मिंग से कहती है कि कहीं ये सूजी यंग तो नहीं है। मिंग कहते हैं कि वो यहाँ पर कैसे आ सकता है। शॉन कहते हैं कि मुझे शक है कि उसे यहाँ पर पीटर लू ने भेजा होगा। मिंग कहता है कि तुम ये कह रही हो कि पीटर लू जानबूझकर ये हमारे साथ कर रहा है। तो शॉन कहती है कि वो तुम्हें टारगेट नहीं कर रहा बल्कि मुझे कर रहा है। ये सुनकर मिंग थोड़ा सा जज्बाती हो जाता है। तो शॉन कहती है कि तुम्हें इस मसले में पड़ने की जरूरत नहीं है और ना ही तुम ये बात सुयिंग को बताओगे। अब ये दोनों काम खत्म करके जब बैठ जाते हैं तो सुयिंग इसको बताती है कि रेनबो ग्लास बनाने में हम तकरीबन कामयाब हो ही गए हैं। इस पर यनशिंग इसको कंग्रेचुलेशंस कहता है और फिर सोइंग इसको बताने लगते हैं कि रेनबो ग्लास बनाना कितना मुश्किल है। यनशिंग कहता है कि ये अच्छा है। सोइंग कहती है कि तुम किस बारे में बात कर रहे हो। यनशिंग कहता है मुझे काफी लंबे अरसे से ऐसा फील नहीं हुआ। सोइंग कहने लगती है कि मैं बता सकती हूँ कि तुम कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट से काफी अटैच्ड हो और कहने लगती है कि मुझे लगता है कि जिंदगी में सबसे बड़ा पछतावा ये होता है कि आप उस काम को करने की जिद करें जो आपको नहीं करना चाहिए और आपको जो काम करना चाहिए आप उस पर आसानी से गिव अप कर दें। युनशिंग इसकी बात पर मुस्कुरा देता है और फिर ये युनशिंग से पूछने लगती है कि क्या मेरी रिपोर्ट आ गई है। युनशिंग कहते है कि कल आएगी तो तुम देर मत करना आने में। अगले दिन शुआन को पीटर लू अपने पास बुलाता है और उसे बताता है कि वो इस प्रोजेक्ट की डिजाइनर चेंज कर रहा है। पीटर लू कहते हैं कि इस शो के हेड्स मान गए हैं। तो शुआन कहने लगती है कि क्या आपने युनशिंग से इसके बारे में पूछा है और इसी मोमेंट पर Episode 4 खत्म हो जाती है।